कंप्यूटर हमारी जिंदगी का अहम हिस्सा, और बिना कंप्यूटर के ना ये गोल्ड बटन होता, ना यूट्यूब होता, इनफैक्ट ना मोबाइल होता और ना कोई गेम होता, ना पबजी होता और ना ही मीम्स होते और ना ही पार्टी हो रही होती।
ये हमारी कार है और ये हम है और ये हमारी पार्टी हो रही है।
तो दोस्तों ये तो बहुत क्लियर है कि जितना भी डिजिटल वर्ल्ड है ना, ये कंप्यूटर का गुलाम हो चुका है। चाहे आप इंस्टाग्राम चला रहे हो, फेसबुक चला रहे हो, यूट्यूब चला रहे हो, मोबाइल गेम खेल रहे हो, सब कुछ कंप्यूटर बेस्ड है। अगर ये कंप्यूटर हटा दिया जाए, निकाल दिया जाए, तो इन सब का वजूद ही खत्म होकर रह जाएगा। अच्छा दोस्तों, क्या आप जानते हो एक कंप्यूटर काम कैसे करता है? कंप्यूटर खुद से कुछ भी नहीं करता है, बल्कि इसमें coding की गई होती है। Coding आज के जमाने का सबसे important word, because this is the digital world, जहां पे अगर आप कोई वीडियो देख रहे हो, आप गाना सुन रहे हो, कोई मोबाइल फोन में गेम खेल रहे हो, ये सब पॉसिबल होता है coding की ही मदद से। रेलवे टिकट बुक करने से लेके फेसबुक चलाने तक सब में coding ही की गई होती है। तभी तो गवर्नमेंट तक ने स्कूल में coding सिखानी शुरू कर दी है। बच्चों से कहा जा रहा है, छोटे-छोटे बच्चों से, कि आप भी coding सीखो। पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चे को coding जरूर आनी चाहिए, क्योंकि अब ये डिजिटल दुनिया है, यहां पे coding के बगैर कुछ भी पॉसिबल नहीं रहने वाला है। अब दुनिया बदल चुकी है। लेकिन दोस्तों क्लासेस में क्या होता है, जब हम क्लासेस में coding को सीखते हैं तो वहां जो अप्रोच रहता है वो काफी थ्योरेटिकल अप्रोच रहता है, जिससे बच्चे को उसकी प्रैक्टिकल एक्सपोजर नहीं मिल पाता। वो समझ नहीं पाते कि प्रैक्टिकल दुनिया में जब उसे प्रोजेक्ट्स में काम करना है तो वो कैसे किया जाए। ये कुछ इसी तरह से होता है कि क्लास में हमें ये तो बता दिया जाता है कि ये एक पेड़ है, लेकिन हमसे सवाल रियल दुनिया में क्या पूछा जाता है, वहां पूछा जाता है कि पेड़ में कितनी ब्रांचेस होती हैं, और वहां जाके हम फेल हो जाते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताता हूं जहां से आप प्रॉपर coding सीख सकते हो, चाहे आप बिगिनर लेवल के हो या फिर एडवांस लेवल के हो या जॉब कर रहे हो या करना चाहते हो इस फील्ड के अंदर। आइए सीखते हैं। Guys, as far as your career is concern, अगर आप एक अच्छे प्रोग्रामर बन जाते हो तो आप लाख रुपए सैलरी भी बहुत आसानी से कमा सकते हो और जॉब अपॉर्चुनिटीज बेशुमार मिलेंगी आपको। अब जब हम coding सीखने की बात करते हैं या फिर programming सीखने की बात करते हैं तो इसमें पैसे बहुत लगते हैं, है ना? नहीं दोस्तों, मैं आपको तरीका बताता हूं कैसे आप फ्री ऑफ कॉस्ट programming सीख सकते हो, coding सीख सकते हो, कंप्यूटर साइंस में अपना करियर बना सकते हो। जी हां दोस्तों, मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, एक वेबसाइट बताने जा रहा हूं जो पूरी ऑनलाइन दुनिया के अंदर सबसे बढ़िया और सबसे बेस्ट ऑप्शन है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं GeeksForGeeks के बारे में। GeeksForGeeks एक ऐसी वेबसाइट है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो इंसाइक्लोपीडिया है कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स के लिए, जो आज से तकरीबन 10 साल पहले इनिशिएट किया गया था, स्टार्टअप किया गया था, जो कि एक इंडियन स्टार्टअप है और जिसकी क्वालिटी अनमैचेबल है। आइए कुछ और बातें बताता हूं मैं आपको GeeksForGeeks के बारे में।
सो, दोस्तों ये तो आप बहुत अच्छे से समझ गए हो कि GeeksForGeeks computer science के स्टूडेंट्स के लिए अलग से एक इंसाइक्लोपीडिया क्रिएट किया गया है, जहां पे आपको फ्री में रिसोर्सेज दिए गए हैं अपनी कंप्यूटर साइंस की दुनिया को तैयार करने के लिए, उसके अंदर एंटर करने के लिए। कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर आप एक प्रोग्रामर बनना चाहते हो, आपका सपना एक प्रोग्रामर बनने का है, तो पैसों के बगैर आप इस पे आके तैयारी कर सकते हो और अपना सपना पूरा कर सकते हो। अभी अगर आप आठवीं दसवीं बारहवीं क्लास के स्टूडेंट हो और अभी से तैयारी करना चाहते हो दोस्तों, तो आपके लिए सुनहरा मौका है। आपको कुछ भी नहीं करना, कोई पैसा खर्च नहीं करना। सबसे इंपॉर्टेंट है फ्री में आपको करना क्या है, आपको इसकी वेबसाइट पे जाना है, GeeksForGeeks website पे जाना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूं, वहां से वेबसाइट पे जाके खुद को रजिस्टर कर लेना है। That's it, इतना सा काम करना है, बाकी का काम आपका अपने आप हो जाएगा। इनका यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है GeeksForGeeks school. School वालों के लिए, आपके लिए ही बनाया गया है, जी हाँ, आपके लिए बनाया गया है एक यूट्यूब चैनल जहां पे आपको programming की जो बिगिनिंग लेवल की चीजें होती हैं वो सिखाई जाती हैं। नोटिफिकेशन वहां पे और आपको मिलते रहेंगे, तरह-तरह की जो भी अपडेट्स आती रहती है कंप्यूटर साइंस की दुनिया की, एडटेक दुनिया की, वो सब कुछ आपको मिलेंगी। टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हर चीज आपको उस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी और फ्री में आपको वर्कशॉप कंडक्ट कराई जाएगी। वर्कशॉप किस चीज की कंडक्ट होगी? एचटीएमएल की फाउंडेशन वर्कशॉप आपके लिए कंडक्ट कराई जाती है, तो वहां से आपको उसको भी अटेंड करने को मिल जाएगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही Python की भी वर्कशॉप आपको फाउंडेशन लेवल की वहीं पर आपको कराई जाएगी, वो आप करना, वहां से Python की नॉलेज आपको बेसिक तैयार किया जाएगा, आपको बताया जाएगा Python के बारे में, एचटीएमएल के बारे में। ये जो भी वर्कशॉप्स होंगी ये एक्सपर्ट्स द्वारा कंडक्ट कराई जाएंगी जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी। मैं आपको पहले ही कह चुका हूं कि जब आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे GeeksForGeeks website पे तो आपको नोटिफिकेशन अपने आप मिल जाएगा कि इस तारीख को ये आपकी वर्कशॉप होने वाली है और आप उसको अटेंड कर सकते हो। और ये सब कुछ फ्री हो रहा है, आपको कुछ भी पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है। साथ ही साथ इस इंसाइक्लोपीडिया पे, ये जो coding का इंसाइक्लोपीडिया है, यहां पे आपको हर तरह के आर्टिकल्स मिलेंगे coding की दुनिया के, कंप्यूटर स्किल्स की दुनिया के, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, चलिए मैं आपको करके ही दिखा देता हूं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले GeeksForGeeks की वेबसाइट पे जाना है जो कि है geeksforgeeks.org। Description में भी आपको लिंक दे दिया गया है। इस पे जाने के बाद आपको साइन अप कर लेना है, बहुत ही नॉर्मल तरीका होता है, उसी तरह से आप इसको साइन अप कर सकते हो। साइन अप करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। ये मैं देख सकता हूं कि यहाँ पे आपको एल्गोरिथम का ऑप्शन आ रहा है, data structures, languages, interview corner, GATE, CS subjects, student jobs, G blog. तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। जैसे मैंने एल्गोरिथम पे क्लिक किया तो यहाँ पे तरह तरह की चीज़ें आ गई हैं, मेरे पास और ऑप्शंस आ गए, analysis of algorithm, searching algorithm, sorting algorithm, मतलब एन नंबर ऑफ टॉपिक। देख रहे हो कितने सारे टॉपिक्स यहाँ पर आ गए एल्गोरिथम से रिलेटेड। डेटा स्ट्रक्चर से रिलेटेड टॉपिक अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ऑल डेटा स्ट्रक्चर्स दिख जाएंगे। लैंग्वेजेस हैं यहाँ पे, बहुत सारी लैंग्वेज में देख पा रहा हूँ, इतनी सारी लैंग्वेजेस पूरी डेप्थ में यहाँ पे आपको समझाई गई है, इन डेप्थ आपको समझाया गया है विद क्वेश्चन। लास्ट में आपको क्वेश्चन भी दिए जाते हैं प्रैक्टिस के लिए, वो आपको आंसर करने होते हैं। उसमें क्या तरीका होता है कि उसमें आपको प्रॉब्लम दे दी जाती है, उसका सॉल्व और अनसॉल्व वर्जन दोनों दिया जाता है। इसमें फिर सीएस सब्जेक्ट्स हैं, कंप्यूटर साइंस के सब्जेक्ट हैं, गेट का एग्जाम होता है, उससे रिलेटेड इसमें यहाँ पे आपको टॉपिक्स मिल जाएंगे, जिसमें GATE CS original papers and official keys यहाँ पे हैं, गेट सीएस सॉल्व पेपर्स यहाँ पे हैं, लास्ट मिनट नोट्स यहाँ पे। तो अगर आप गेट के स्टूडेंट्स हैं तो आप इसके लिए भी आप पे यहाँ पे इंतजाम किया गया हुआ है, ठीक है जी। और स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे ऑप्शन है, करियर रिलेटेड, इंटर्नशिप रिलेटेड, यहाँ पे testimonials, geek on the top and number of topics है, इसीलिए इसको इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है कंप्यूटर साइंस का। दोस्तों यहाँ पे मैं शुरू में ही देख पा रहा हूं, मेरे सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है Interview प्रिपरेशन का। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से सुनना। दोस्तों यहाँ पे 25,000 से भी ज्यादा लोगों ने अपने एक्सपीरियंस लिखे हुए हैं, अपने Interview के एक्सपीरियंस लिखे हुए हैं, और ये वो लोग हैं जो Interview क्रैक कर चुके हैं। तो ये एक्सपीरियंसेस जो हैं, ये आर्टिकल्स आप जब पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छा आइडिया हो जाएगा, आपकी क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाएगी, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपको थोड़ा समझ में आ जाएंगे कि आपसे क्या पूछा जा सकता है। तो यहां से आप अपने Interview की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ ही साथ ये कंपनी बेस्ड भी आपको तरीके दिए गए हैं कि कैसे आप कंपनी बेस्ड Interview की तैयारी कर सकते हो। अमेजन के लिए आपको करना है या फिर आपको टीसीएस के लिए करना है, तो वो भी ऑप्शन आपके लिए यहाँ पे दिए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ Interview का भी आपका काम पूरा आराम से हो जाता है। फिर बात आती है paid courses की। अगर आप चाहते हो कि आपको इन डेप्थ सीखना है तो आपके लिए पेड कोर्स का भी इंतजाम किया गया, जो कि इंडस्ट्री के जो बेस्ट हैं, जो एक्सपर्ट लोग हैं, उन लोगों से यहाँ पे आपको पढ़वाया जाता है। इसके लिए अगर आप चाहो तो नॉर्मल courses में जा सकते हो और जो भी कोर्स आप परचेज करना चाहते हो, लाइव कोर्स करना चाहो लाइव कोर्स कर सकते हो, या फिर प्री रिकॉर्डेड भी है, यानी पहले से ही रिकॉर्डेड courses हैं, वो भी आपके लिए अवेलेबल है। जिस भी कोर्स को आप करना चाहते हो तो courses पे क्लिक करके एक्सप्लोर कर सकते हो और वहां जाके कोर्स को चूज कर सकते हो। कोर्स का जो भी अमाउंट है, जो भी अमाउंट है उसमें मैं आपको डिस्काउंट अलग से दिलवा दूंगा। उसके लिए आपको क्या करना, कुछ भी नहीं करना है, Dear Sir लिख देना है और 10% आपको ऑफ मिल जाएगा। और क्या चाहिए दोस्तों? तो अगर आप चाहते हो कि आपको पेड कोर्स करना है तो आप वो भी कर सकते हो, ये आपकी इच्छा है। वैसे तो फ्री में सारा काम हो रहा है। अगर आप चाहते हो कि भाई और अच्छे से पढ़ना चाहते हो, बहुत डेप्थ में पढ़ना चाहते हो, लाइव पढ़ना चाहते हो, तो ये भी आप कर सकते हो। तो दोस्तों देखा आपने कि किस तरह से GeeksForGeeks एक बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है आपकी कंप्यूटर स्किल्स और coding की दुनिया की तैयारी के लिए। तो मेरा रिकमेंडेशन है कि इनकी वेबसाइट पे एटलीस्ट एक बार आप विजिट जरूर करें, इनका यूट्यूब चैनल जाके देखें, वहां पे आपको बहुत ही मजेदार और यूजफुल आपको स्टफ मिलेगा जिससे आप coding को समझ पाओगे, आप लैंग्वेजेस को समझ पाओगे और आज की दुनिया में कंधे से कंधे मिलाकर चल पाओगे और अपना करियर बहुत अच्छा कर पाओगे। तो मुझे लगता है दोस्तों आपको बहुत फायदा होगा इस प्लेटफॉर्म से। तो उम्मीद करता हूं कि आप जरूर जाएंगे, यहां विजिट करेंगे और आपको भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपको ये वेबसाइट कैसी लगी और फॉलो कीजिए अगर आपने अब तक फॉलो नहीं किया है। कोई भी डाउट आता है आप इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ।